प्यारे बच्चों नमस्कार। SSB driver की भर्ती, इसके एडमिट कार्ड बेटा रिलीज़ हो गए हैं, पर कुछ बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें। एक दूसरी प्रॉब्लम ये आ रही है कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करना हमें आता है, कहाँ जाना है हमें ये भी आता है, पर हमारे आईडी और पासवर्ड हैं वो गुम हो गए हैं। किसी का पासवर्ड गुम हो गया है तो किसी के आईडी और पासवर्ड दोनों गुम हो गए हैं। गुम नहीं हुए, उन्होंने ध्यान से संभाल के नहीं रखा, ठीक है, ये कह सकते हो आप। तो उसको कैसे करें? किसी भी स्थिति में आपके पास आईडी पासवर्ड है तो भी, आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो भी आपका एडमिट कार्ड हर हाल में निकलेगा। देखिए, और इसका समाधान हमने किससे करवाया बेटा? इसका समाधान हमारी टीम ने कांटेक्ट किया एसएसबी, जो आपका ऑफिस है एसएसबी का, उनके हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर करके कर करके कर करके पता नहीं कितने कॉल किए हमारी टीम ने, और किसी तरह बड़ी मुश्किल से बात हो पाई और उनको बताई प्रॉब्लम, तो उन्होंने रिजॉल्व किया है। तो वो देख लेते हैं बेटा क्या है। देखिए, आपको मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ दिखाऊंगा। आपको बहुत ही आसान तरीके से करना है काम। क्या करना है, आप सिर्फ गूगल पे टाइप कर दो एसएसबी, जैसे ये टाइप किया हुआ है, यहाँ पे एसएसबी टाइप किया है हमने, ठीक है। उसके बाद एक वेबसाइट आएगी यहाँ पे, सशस्त्र सीमा बल ministry of home affairs dot gov dot in. Short में लिखूँ तो यहाँ पे ये आया हुआ है S S B dot G O V dot in, यानी ये रिक्रूटमेंट वाली वेबसाइट नहीं है, क्योंकि रिक्रूटमेंट वाली वेबसाइट तो लगभग हर बार देखते हैं तो कभी चलती ही नहीं पाती। तो मेन वेबसाइट है ये S S B dot G O V dot in. इस पर जाएँ, इसको क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद अगला जो पेज खुलेगा वो ये है, ठीक है। ये वेबसाइट आ गई, इस पर यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड एडमिट कार्ड, ठीक है। और ये किस किस का है बेटा, ड्राइवर का ही नहीं, ट्रेड्समैन में जितनी भी ट्रेड है उन सब का आपका यहाँ पे एडमिट कार्ड मिल जाएगा आपको। इसके बाद नीचे जाते हैं, इसको क्लिक करने के बाद तो आपका ऐसा आ जाता है बड़ा सा पेज, और यहाँ पे एक लिंक लिखा हुआ है apply S S B dot com ऐसे करके, इस लिंक पे आपने क्लिक करना है। यानी लिंक पे लिंक मिलते जा रहे हैं आगे, और इसको लिंक कर देंगे हम सफलता से। यहाँ पे आपको क्या करना है, आईडी पासवर्ड डालो, कैप्चा कोड डालो और लॉगिन कर लो, पर आपके पास तो है ही नहीं। आप यहाँ पे देखो, एक तो ऑप्शन है फॉरगॉट पासवर्ड का, ठीक है। अगर आईडी है, पासवर्ड आपके पास नहीं है, तो आप ये क्लिक कर सकते हैं। पर कई बच्चों ने कहा है कि एक ऑप्शन आगे चलते हैं चलते हैं चलते हैं और आगे जाके इनवैलिड आ जाता है, मतलब काम ही नहीं करता ये ऑप्शन। तो बेहतर क्या है आपके लिए कि फॉरगॉट रजिस्टर आईडी वाला कर लेना, अगर ये ऑप्शन ना चले तो। आईडी है, पासवर्ड नहीं है, तो ये ऑप्शन है, पर ना चले तो ये ऑप्शन तो है ही, जिसमें आप आईडी भूल गए हैं। इसमें आपको आईडी तो बताएगा ही बताएगा, आपको साथ में पासवर्ड भी अपने आप बता देगा ये, ठीक है, दोनों बता देगा इसमें। तो इस ऑप्शन को क्लिक कर लें। इसके बाद नीचे जाएंगे आप, इसके बाद नीचे जाएंगे तो आपका ये आ जाएगा, ये रहा क्या है, forgot registration ID and password का ऑप्शन। आपको पहले पोस्ट सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट यहाँ पे कि आपकी ड्राइवर है, कुक की है, कौन सी ट्रेड की है। मोबाइल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है और ये बिलो टेक्स्ट यहाँ पे जो है वो ऊपर डालना है एज it is. Capital है तो कैपिटल, छोटे में है तो छोटा। फिर आपका सबमिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है आपने, ठीक है। इसके बाद नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद आपका क्या आएगा, ये देखो यहाँ पे आ गया your registration ID, यहाँ पे दे रखी है और पासवर्ड यहाँ पे दे रखा है जो हमने छुपा दिया है। आपका आईडी और पासवर्ड आ गया। इसको बेटा आप कॉपी पे नोट कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, जो भी ले लें। इसके बाद फिर आपको क्या करना है, आपको मेन पेज पे जाना है, लॉगिन वाले पे, ठीक है। हाँ, लॉगिन वाले पेज पे जाएं, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी जो शुरू में आया था आपके पास है ना, रजिस्ट्रेशन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालें और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर दें। अब आपका आईडी पासवर्ड है तो अब आपका लॉगिन हो जाएगा। ये आपका लॉगिन हो गया। एप्लीकेशन स्टेटस दिखा रहा है, आईडी आपका पीईटी, आपका जो फिजिकल है या जो भी है आपका, ठीक है, उसका रोल नंबर दिखा रहा है। उसके बाद आपकी डेट दिखा रहा है 8 सितंबर है इस भाई की, सुबह 6 बजे की, ठीक है। जगह कौन सी है, हिमाचल प्रदेश की। आप डाउनलोड एडमिट कार्ड करना चाहते हैं तो ये क्लिक है, इस पर करें डाउनलोड एडमिट कार्ड। आपका नीचे पर्सनल डिटेल भी आई हुई है, वो भी देख लें। डाउनलोड एडमिट कार्ड पे क्लिक करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, ये सारी डिटेल आ जाएगी, आपका फ़ोटो वगैरह सब कुछ आ जाएंगे, ठीक है। इसको देख लें और इसके बाद आप अपने ज़रूरी निर्देशों को पढ़ते हुए और अपना अच्छे से ट्रेड टेस्ट देने चले जाएं। जिसका भी स्किल टेस्ट है जिस ट्रेड का, वो अपनी अच्छे से तैयारी कर ले। कुक है तो वो खाना वगैरह बना के देख ले, ड्राइवर है तो अपने ड्राइविंग की तैयारी कर ले। इसमें मैं बता दूं बेटा, अगर कोई मुझसे क्वेश्चन हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, वीडियो के नीचे कमेंट कर दो, या TELEGRAM ग्रुप है हमारा Notebook Academy नाम से, वहाँ पे भी अपनी बात लिख सकते हो। कई बार मेरे तक बात नहीं पहुँच पाती तो आप क्या कर सकते हो, हर संडे को मैं नोटबुक वैष्णो ड्राइविंग सेंटर है ये, गाज़ियाबाद लोनी के पास है ये, दिल्ली एनसीआर में ही, तो यहाँ पे बेटा हर संडे को मैं जाता हूँ, आप वहाँ आ सकते हैं। और संडे को 10 से 12 बजे वहाँ मैं रहता हूँ, लगभग दो ढाई घंटे, तो वहाँ मुझसे मिल सकते हो। कोई भी आपके सवाल हैं आप पूछ सकते हो। इसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि मुझे कौन से ड्राइविंग सेंटर पे सीखना है। आप वहाँ सीखना जहाँ पे आपको अच्छा सिखाया जाता है, जहाँ की व्यवस्था पसंद आए, ठीक है। और यहाँ पे जो अगर आपको नंबर पूछना है कि आ, हम अगर पूछें रास्ता वगैरह, तो आपको लोकेशन वगैरह सारी डिटेल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और नंबर उनका ये है, इनसे पूछ सकते हो और कह दो कि भी हम आ रहे हैं, कहाँ पे है लोकेशन, मुझसे मिलना है तो मैं किसी संडे नहीं जाता हूँ तो उनको बता देता हूँ इस संडे नहीं आ रहा, तो इनसे पूछ के भी जा सकते हो कि इस संडे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। पर बाय the way इस संडे मैं वहाँ जा रहा हूँ, लगभग हर संडे वहाँ पे जाता हूँ, ठीक है, वो पूछ सकते हो। इसके अलावा कोई और ड्राइवर एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, सी I S F की, I T B P की, या एकलव्य स्कूल में जो आपकी टीचिंग या क्लर्क की वैकेंसी है, हॉस्टल वार्डन की वैकेंसी है, तो हमारे एप्लीकेशन जो Notebook Academy एप्लीकेशन है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ऐप को डाउनलोड करके उसमें कोर्सेज को देख सकते हैं, डेमो देख सकते हैं। कोर्स आपके काम का है, पढ़ाया हुआ आपके समझ में आ रहा है तो कोर्स आप ले सकते हैं, नहीं तो बेटा आप कोई भी और बहुत प्लेटफॉर्म है जहां पढ़ाया जाता है वो देख सकते हैं, जहां भी अच्छा लगे आप देख लें। हाँ, हमारे टीचर जो है वो डीपली कंटेंट कराते हैं, क्लासेस की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रहती है, बहुत ज़्यादा क्लासेस हम कराते हैं, कोशिश करते हैं कि हर चीज़ हम कवर कराएं पेपर की। अगर SSB driver में आप इस बात को लेकर चिंतित है कि वहाँ अगर ड्राइविंग टेस्ट करवाने के बाद मुझसे वाइवा में कुछ क्वेश्चन पूछे जाएं जो ट्रैफिक रूल के हों, मोटर व्हीकल एक्ट के हों या मेंटेनेंस के हों, तो उसमें किसी को कोई दिक्कत है, अगर हेजिटेशन है बोलने में, तो हमने बेटा एक वाइवा कोर्स डिज़ाइन किया। इसकी प्राइस पाँच सौ रुपये है, ये भी Notebook Academy एप्लीकेशन पे है। इस हिसाब से डिज़ाइन किया है कि इसमें हमने नॉर्मल क्लास से वैसे नहीं पढ़ाई है जैसे थ्योरी की पढ़ाई जाती है, इसमें हमने इस वे से पढ़ाया है कि आपको क्या-क्या क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जा सकते हैं और उसका किस तरीके से जवाब देना है। जवाब तीन या चार हो सकते हैं, कौन सा जवाब दें, कोई क्वेश्चन नहीं आता आपको तो उसका जवाब आपको कैसे देना है, ठीक है, ताकि आप नेगेटिविटी से बच जाएं। तो इस हिसाब से हमने इसमें चालीस पैंतालीस बेटा क्लासेस दी हुई हैं जो मेरी और रंजन सर की traffic rule, road sense, maintenance हर टॉपिक को कवर करते हुए, तो आप देख सकते हैं। और एक चीज़ मैं और कहूँगा कि SSB driver का आपका जो अभी रिज़ल्ट आया है तो उसमें आपके मार्क्स अभी इन्होंने नहीं दिखाए हैं। अभी ये दिखाया है कि ये ये लोग जो हैं वो एलिजिबल हैं ट्रेड टेस्ट के लिए, और बाकी जो ट्रेड है एसएसबी की, चाहे वो कुक हो चाहे वो कॉबलर हो, उनके भी मार्क्स नहीं दिखाए हैं। हम क्या कर सकते हैं, एक स्टडी कर सकते हैं कि जो कैंडिडेट है पास हो गए हैं ट्रेड टेस्ट के लिए, उनके मार्क्स कितने हैं, किस रेंज में मार्क्स हैं उनके, कट ऑफ क्या रही है, क्योंकि सबसे नीचे वाला जो सिलेक्ट हुआ है अगर हमें पता लग जाए तो हम पता लग वही कट ऑफ होगी। तो ड्राइवर में फॉर एग्जांपल मान लो बावन वाला सिलेक्ट हुआ है, तिरपन वाला हुआ है, वो कैसे पता लगेगा? एक गूगल फॉर्म हमने क्रिएट किया है, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसको क्लिक करके आप अपना डाटा भर दें, नाम वगैरह, आपके नंबर वगैरह भर दें, तो हमें पता लग जाएगा कि आपके मार्क्स कितने हैं। उसके आधार पर हम एक डाटाबेस तैयार करेंगे कि किसकी मेरिट लगभग कितनी गई है। वो मेरिट की एक वीडियो मैं बाद में ले आऊँगा, और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप गूगल फॉर्म का डाटा ज़रूर भर दें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और कोई कोर्सेज़ लेने हैं तो Notebook Academy एप्लीकेशन पे ले सकते हैं। All the best.